इस विशाल ब्रह्मांड में विशेश है हमारी धर्दी। एक ऐसी दुनिया जिसमें जीवन को बनाए रखने वाले पांचों तत्व हैं। प्रित्वी, जल, वायू, अग्नी और आकाश। जीवन की हर मूल आविशक्ता, हर सुख सुविधा इन तत्मों से ही तो मिलती है। उन्नती की राह पर अग्रसर, आज का जीवन बेहत तेजरवतार हो चुका है। लेकिन आज भी हमारे देश की जादातर जनसंख्या बहुत दूर है आधुनिक टेक्नोलिजी जिलैस इस ई-एज से। भारत की जनता को आज जरूरत है एक नए तत्व की जो उन्हें एक बेहतर जीवन दिला सके और आज वो छठा तत्व वास्तव में क्षितिज पर ही है। जी हाँ, एक ऐसी ई-क्रांती जो सौ करोड से जादा आबादी वाले हमारे देश में समाज के हर तपके के जीवन स्तर में सुधार ला रही है। भारत सरकार द्वारा शुरू किये गए National E-Governance Plan यानी N.E.G.P. में इस ही अद्भुत नए तत्व का समावेश है। अंगिनत समाज सुधार की संभावनाओं को जीवन में ला रहा है अपनी तरह का विश्व का सबसे बड़ा प्रॉजेक्ट N.E.G.P. और इन सब में सबसे खास हैं सारवजनिक सेवा केंद्र C.E.C.'s इन फ्रंट एंड केंद्रों द्वारा सरकारी, प्राइवट सेक्टर सेवाएं और सोशल सेक्टर सेवाएं देश के कोने कोने में पहुँच रही हैं। देश भर में आज एक लाग से भी अधिक CSEs स्थापित हो चुकी है आज समस्त भारत में CSEs छे लाग से भी अधिक गाउं में नागरिकों को सौ से भी जादा सेवाएं प्रदान कर रहे हैं जैसे खसरा खतोनी की नकल जाती प्रमाण पत्र इंकम सर्टिफिकेट यानी आय प्रमाण पत्र महात्मा गांधी राष्ट्रिय ग्रामीन रोजगार गैरेंटी योजना के तहत पंजी करण और जॉब कार्ड से लेकर रोजगार सेवाएं जैसे व्यावसाइक सोफ्ट स्किल्स और भाषा प्रशिक्षन ओनलाइन शिकायतों का समाधान फोन, बिजली, पानी आदी के बिल का भगतान बस, रेल और हवाई टिकेट की ओनलाइन बुकिंग राशन कार्ड, ड्राइविंग लाइसन्स और पास्पोर्ट के लिए आवेदन मोबाईल फोन रीचार्ज, समाज कल्यान सेवाएं जैसे आवास योजनाई, पेंशन योजनाई, टेली मेडिसिन द्वारा डॉक्टर मरीज की दूरी का आंत इसके अलावा, जीवन उद्धार की अनेक सुविधाएं जैसे e-learning, माइक्रो फाइन्स और माइक्रो बीमा सेवाएं आदी, हमारी दूरस्त आबादी की जीवनशैली बदल रही है अब अपनी खतोनी के लिए इसके इंदर पर आए हैं पहले खेरें मिलती थी, तैसील में अब ये हमारे गावों में इसका सेंटर खुल गया तो हमें इसका एक तो समय की बचत है, पैसी की बचत है, दोनों चीज है और ये हमें जोडते किर्सी कार्ट बढ़वाने के लिए इसलिए आज हमें सेंटर पर आज आए हैं CSC's द्वारा, विभिन्न व्यावसाइक व सामाजिक सेवाएं देश भर के ग्रामिलों तक तेजी से पहुँचाई जा रही है जब से ये CSC सेंटर खुले हैं तब से लाइट बिल भरना, पॉलिसिस के प्रीमियम भरना, रिचार्ज करना, मोबाईल, फोन बिल भरना इसे बहुत सारे काम ये CSC सेंटर खुलने से एक जगा आके हम सब काम कर सकते हैं इसलिए टाइम हमारा बहुत सारा बच जाता है और वैसे भी मैं एक हाउसवाइब भी हूँ और मैं एक इंजिनेरिं कॉलेज में मैं सीखती भी हूँ इसलिए मेरे लिए तो टाइम की एहमेद बहुत सार है इसलिए जब से ये CSC सेंटर खुले हैं तब से मेरी लाइफ बहुत आसान हो गई है इसके पहले बच्चों को या उनके पिता को या जो किसान है या इलिटरेट है तो उन लोगों को सर्टिफिकेट निकालने के लिए बहुत सरे प्रॉब्लम्स आते थे लेकिन उन्हें वही पे स्कूल में जो आप्लिकेशन्स भेज दिया रहे थे जितने बच्चे कास सर्टिफिकेट हो या नेशनलिटी या दोमा साइल सभी जो एजुकेशनल परपस के लिए जरूरी है तो वो सभी डॉक्यमेंट्स वहाँ पे स्कूल में आवेलेबल करने की फैसिलिटीश शुरू कर दिये वास्तों में CSC's महिला उत्थान का एक महत्वपोन माध्यम बन रहे है आज काफी बड़ी संख्या में महिलाएं CSC's चला रही है CSC's का सबसे बड़ा फायदा ये है कि आम नागरिकों को अनेक सेवाएं और जानकारी एक ही छट के नीचे मिल जाती है तो वो उसके पास भेजता था जी वो उसके पास और होँसे परेशाल होकर हम भोती कारिया हुआ ना हुआ कोई गारंटी नहीं थी सुविदा खुलने से हमें इतना लाब है कि हमारा समय बस जाता है हम अपनी दुकान खोल लेते हैं अपनी मजदूरी कर लेते हैं इस सुविदा को बहतर समझने के लिए आए देखते हैं कुछ CSC's में सुविदाओं की पूरती के उदाहरन आज जब आप नए राशन कार्ड के लिए CSC में आते हैं तो वहाँ आपको फॉर्म भरने में मदद मिलती है अगर आपके पास पुराना राशन कार्ड है तो वो आप फॉर्म के साथ ही जमा करते हैं आपकी सारी जानकारी जाचने के बाद वो कम्प्यूटर में भरी जाती है आपकी तस्वीर, हस्ताक्षर या अंगूठे का निशान भी कम्प्यूटर में कैप्चर किया जाता है खीक अंकल मैना आपका अवीदिन कर दिया है, दस दिन बाद आप उन्हा राशन कार्ड यहीं से मिलें, खही णहीं जाना इसके लिए बात आप और आपकी आपके दी। जुझा बनने के लिए और पहले तो हमें बहुत प्रभ्लम होती थी हमारे पास टाइम भी नहीं था हमें जो बड़ा फायदा है शान्षा करदाओ लिए शबीद पुजलि बिल के लिए मोबाइल के लिए रासनकार्ण के लिए प्रमान पत्र के लिए बैसी यहां कि एक ही छटके नीचे सारी गौवर्मेंट सर्विसे बड़े आसानी इसे प्रोवाइड होती हैं जैसे कि रासनकार्ड, वूटरकार्ड, जन प्रमानपत्र, मृत्वी प्रमानपत्र, आय प्रमानपत्र, जाती मुल्लिवास इसी तरह आज आप अपना बैंक अकाउंट पंचायत के CSC में ही खोल सकते हैं तस्वीर आपका हस्ताक्षर या अंगूठे का निशान और पहचान पत्र आदी कम्प्यूटर में फीड किये जाते हैं फीज देकर हाथों हाथ रसीद मिल जाती है और इस तरह आसानी से आपका खाता खुल जाता है सारवजनिकंग केंद्र Public Private Partnership यानि PPP का एक बहतरीन उदाहरण है मैंने स्कोलर से फॉर्म फिलप किया है जिसके लिए मुझे Domicile Certificate की जरूरत थी मेरा कोले में सीटी से काफी दूर है ये केंद्र नस्दीक में खुल जाने से मैं आके अपना Domicile Certificate बनवा सकता हूँ और इसके लिए मेरा स्टडी का और ताइम दोनों बहुत सार बच्चेगा और साथ दिनों मैं मैं अपना Domicile यहां से ले जाऊँ गया इसके द्वारा सरकार, प्राइविट सेक्टर, सिविल सुसाइटी और लोकल संस्थाओं से मिलकर ग्रामीन क्षेत्रों में सामाजिक व आर्थिक उत्थान कर रही है हर गुजरते दिन के साथ भारत के दूर दराज इलाकों में रहने वाले लोग एक बेहतर दुनिया में कदम रख रहे है सच में N.E.G.P. अपने सार्वजनिक सेवा केंद्रों द्वारा बदल रहा है देशवासियों का भविश्य ग्रामीन भारत में प्रगती की नई तस्वीर बन रही है नागरिकों की जरूरतों की तेजी से पूर्ती और सेवाओं का बेहतर लक्षी करन समय और दूरी को बेमतलब बनाता ये छठा तत्व बदल रहा है देशवासियों का जीवन हाथ पकड़ लो साथ चले हाथ पकड़ लो साथ चले एक कदम आपकी और एक कदम आपके लिए